अग्चेर ईतर्द मेर्म एक दूसरा लेबबल है शिर उढ़कना एक तक्राइब ने इमीच सिर औंभागना नेते संसी कोई एक भी आलिम ने कहता है को सिर को धाकना फर्जम इसमें एक तकी यह मुस्ताब है सुन्नत है अकश्र उल्मा कहते हैं ये सुन्नद है, कुछ कहते हैं, मूबा है, मूबा मतलब optional ना आपको सवाब मिलेंगा, ना कोई फाइदा होईंगा, ना गुणा मिलेंगा, optional करने का करो, नही चुश्त करो, लिकिन अब्सार उर्मा कहते है, के स्फिर को ढाकना सुन्नत है, शेक लाखना सुन्नत है, रदीष नमबर छे नव आट इसमें लिखा है कि इबन अबास फरमाते है रदैलावन कि मुहम्मद ऑल्लाव सल्म जब घर के भार निकले तो उनके सिर के ओपर एक काली पगड़ी थी अगर दूसरी आदिश है अनल बिन मलेख रदैलावन फरमाते है कि मुहम्मद ऑल्लाव सल ने अपने सिर्व पे एक कपड़ा बांदा, कई हदीस है, और एक हदीस है सभी बुखारी में, जिल्द नमबर सांस में, किताब अल्लिबास में, चैप्टर नमबर सत्रह, हदीस नमबर 699, जिसमें अपनाद बिन मलिक रदियलाओन फर्माते है, कि फति मक्का के साल में, जब एक भी अधीस ने कि हमत साल लुखारी में, कि जिसमें जिकर आता है, कि वो घर के भान निकले, और सिर्व ढखा नहीं था, एकसेप फो, जब वो एहराम के अहलत में थे, तो इसलिए अक्सर उल्मा कहते है कि सिर्क उढखना सुननत है, कुछ उल्मा कहते है, मुबा है, ले हमारे, जो सिर्क उढखने का अक्सर तरीक आम, जो मुसल्मानों में, जो हिंदुस्तान में, वो ही टोपी, एक लेवे लोगा दाड़ी, दूसरा हो गया टोपी, ये टोपी जो महीं पेंड़ रहा हूं, बहुत सस्ती है, 30 रुपे की है, 30 रुपे की, थोड़े अच्छी मक्षी को भी नुक्सान ने पोचा सकती है, हाँ, इससे लोगों को डर क्या, और पेंने में मुश्किल क्या, ना महींगी है, अब कुछ टोपी महींगी होती, 200 रुपी, 1000 रुपी है, कुछ लोग माशाला अच्छी टोपी पेंड़ लाँ, 30 रुपे की, लेकि सिर्क उढ़ को, अगर आप नोक्री करने जा रहे, आपका बॉस, आपका मालिक, अगर का, बै टोपी मत पेंड़ो, ठीक है, बै टोपी को, घिजे में दालो, लिकिन जब नोक्री से भाण निकले, उस टाइम दो पेंड़ो, वो थोड़ी बॉस आपको तनका दे रहा है, उस टाइम दो मुसल्मान अक्सर क्या करते, जब मस्जिद में जाते, नमाज पढ़ने की टोपी पेंड़ो, अंदर दालते, क्यों? नमाज के लिए पेंड़ो पेंड़ो अच्छी बात है, अलहम दुला, कमस कम नमाज के टाइम पे, तो सिर को ढढ़ा करे, लेकिन नमाज के बाण निकले तो टोपी किसे में? नमाज के वो टोपी पे न अच्छी बात है, फर्ज नहीं है, लेकिन कमस कम नमाज के टाइम पे, तो हम अपना सिर क्या अच्छी बात है, लेकिन जब नमाज के बाण निकलते, टोपी क्यों निकालते? कहीं लिखा है कि टोपी निकालो? तो हमेशा बेनों नमाद में जब पहिंड रहे तो भार भी बेनों न मैं क्यों कि बंबे शेर में रहता हूँ बंबे वालों से अगर आप पूछेंगे क्या अपने डादा से पूछो पचास साल पहले, साट साल पहले, असी साल पहले, मंबई शहर में, अगर किसी को टैक्सी में सहर करने का होगा, तो क्या करेंगे हो, वो देखेंगे टैक्सी डैवर डारी टोपी वाला होना चाहिए, क्यों? क्योंकि डारी टोपी वाले ये मांदार है, ये डारी टोपी वाला अगर किसी को कुछ दुकान से खरीदने का है तो कोशिश करेंगा तो दुकान दार है तो दारी टोपी वाला है तो आई यह मुझे बेवकूफने बनाएंगा यह मुझे चीटने करेंगा तूँकि उनके जहन में एक सोच थी एक गैर मुस्लिम भी सोचते थे कि यह मुसल्मान हमें दोखाने देंगे बले मैं इनकी बात मानू या ना मानू यह मुसल्मान हमें दोखाने देंगे इतनी इज़त थी दारी और टोपी की यह कभी की बात है पचास साल पहले साट साल पहले, असी साल पहले तो आज इसको दादागरी करने का है तो दारी टोपी ये सोच बन गई सोच बदल गई और बदलने की वज़े क्या है हो सकता है कुछ हमारे मुसलमान गलतियां कर रहे हैं कुछ मुसलमान गलती करते मीडिया उसे उचालती है और ऐसा पेश करती है कि हर दारी टोपी वाला कि आए कि पजह कों सकता है कि ये कि आदमी सई नहीं है तो मीडिया अभी गलत पिच्चर पेश करने लगा दाड़ी और टवपी का और लोग दाड़ी और टोपी से दूर भागने लगे हम मुसल्मान बोगी हो के जारी टोपी में किए इसलाम हो जारी गोफी में और वो दूर भागने लगे लेकिन मैं कहता हूं मान भी लो। क्या ये नजर्या बन गया है आम माहूल कि दारी डोपी पेनने वारा सही इनसान ने कमस कम आप दारी डोपी पेनो और थाबित करो कि महीं तो अच्छा हूँ बाकी कहे छोड़ो महीं तो एमानदार हूँ महीं तो सच बोलता हूँ महीं तो हग बोलता हूँ इसलिए जान बूच के बाकी लोग अगर मीडिया खराब कर रही है इस लेबल को ये लेबल जो इतने सालों से आ रहा है सिक्ड़ों सालों से इस लेबल को अगर मीडिया आज खराब कर रही है तो हम इस नज़रे को बदल सकते हम क्यूंने इस नजरीय को बदले क्यूंने बदले लेकिन हम मुसलमान पीछे अटते ये लेभल और ये हकुम जो अल्ला का है, अल्ला के रसूल का है क्यूंने उसको हम अमल मिलाए ये लेभल हुआ दाड़ी और टोपिका अगर आपका लेबिल आपके इरादे को जाहिर करता है तो उसे पेन लीजिए